दोस्तों ये है Wzatco Yuva Plus projector का इंटरफेस और यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइटिंग कंडीशन में इस तरह का विजिबिलिटी आपको देखने को मिलता है और डार्क रूम में आपको इस तरह का विजिबिलिटी देखने को मिल जाएगा। बहुत से भाई इंतजार कर रहे थे कि मैं Wzatco Yuva Plus projector का रिव्यू वीडियो लेके आऊं, तो ये Projector मेरे पास पिछले तीन दिनों से है और इस Projector को मैं पिछले तीन दिनों से यूज कर रहा हूँ। दोस्तों अगर बात करें Wzatco Yuva और Wzatco Yuva Plus दोनों ही Projector के बारे में, तो दोनों का लुक एंड डिजाइन जो है काफी डिफरेंट है और इस Projector में आपको लुक एंड डिजाइन के साथ साथ बहुत सी चीजें इंप्रूव देखने को मिलेंगी, जैसे कि इसकी ब्राइटनेस, इस Projector में यूज एलसीडी पैनल और इस Projector की पिक्चर क्वालिटी। दोस्तों ये एक बेसिक Projector है जो 490 ANSI lumens के साथ में आता है। इस Projector के अंदर आपको 4.5 इंच का एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलेगा। ये Projector कंफर्टेबल है 4K smart TV stick के साथ में, यानी कि ये Projector HDMI के थ्रू 4K को भी सपोर्ट करता है और ये Projector 40 से लेके 250 इंच तक का स्क्रीन बना सकता है। Projector के लुक एंड डिजाइन की बात करें तो व्हाइट कलर में आता है, जिसमें सामने की तरफ आपको image correction lens dust protector देखने को मिलेगा, जिसे इस तरह से स्लाइड करके आप ओपन कर सकते हैं। इस Projector में आपको मैनुअल फोकस के साथ साथ मैनुअल कीस्टोन करेक्शन मिल जाएगा। Projector के लेफ्ट साइड में आपको सारे कनेक्टिविटी पोर्ट, जैसे कि दो यूएसबी पोर्ट, दो एचडीएमआई पोर्ट, एक हेडफोन पोर्ट और एक एवी पोर्ट। Projector के बैक साइड में आपको पावर इनपुट पोर्ट के साथ साथ एक 5 वाट का स्पीकर, Projector के राइट साइड में डस्ट फिल्टर और इमेज करेक्शन लेंस के साथ साथ कीस्टोन करेक्शन व्हील। Projector के टॉप में आपको Wzatco की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और सारे कंट्रोल बटन। Projector के नीचे की तरफ आपको चार रबर फुट, एक हाइट एडजस्टिंग नोब और एक ट्राइपॉड माउंट थ्रेड देखने को मिल जाएगा। इस Projector के साथ साथ आपको एक रिमोट, एक पावर केबल, एक एचडीएमआई केबल, दो बैटरीज, एक मैनुअल गाइड, क्यूआर कोड और एक वन ईयर की वारंटी कार्ड देखने को मिल जाएगा। Projector के लुक, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। दोस्तों इस Projector की ब्राइटनेस 5200 लुमेंस है और कॉन्ट्रास्ट रेशियो 4500:1 का। इस Projector की पावर कंजप्शन 90 वाट का है। दोस्तों इस Projector की प्राइस की बात करूं तो ये अमेज़न पे आपको 9490 रुपीज का देखने को मिल रहा है, यानी कि दोस्तों ये आपको अंडर 10,000 में मिलने वाला एक फुल एचडी Projector है, जो इस प्राइस रेंज में आपको दूसरे Projector देखने को नहीं मिलेंगे। इस Projector को जब मैंने अपने 12 फीट के कमरे में सेट किया तो ये Projector मेरे 12 फीट के कमरे में 106 इंच के आसपास का स्क्रीन बना देता है और इतनी बड़ी स्क्रीन में भी लाइटिंग कंडीशन में इसकी जो विजिबिलिटी है मुझे काफी अच्छी लगी। इस प्राइस के हिसाब से इस Projector की ब्राइटनेस काफी अच्छी है, पिक्चर क्वालिटी, कलर्स काफी अच्छे हैं। Projector को आप अगर सेंटर में सेट करते हैं तो आपको ये मैक्सिमम ब्लर फ्री इमेज आपको दे देगा। बेसिक Projector है तो इस Projector को आप किसी भी एक्सटर्नल डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप इस Projector को अपने computer, laptop, gaming device, set top box, Android box या फिर Amazon Fire TV Stick 4K जैसे डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं और कंटेंट का मजा ले सकते हैं। इसके अलावा आप यूएसबी पेनड्राइव वगैरह भी जो है कनेक्ट कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप 1080p का कंटेंट एंजॉय कर सकते हैं। इस Projector को आप अपने स्मार्टफोन के साथ में भी कनेक्ट कर सकते हैं। Micro USB to type C HDMI केबल के थ्रू और अपने फोन के स्क्रीन को कास्ट कर सकते हैं। एप्पल फोन के लिए आपको लाइटनिंग टू HDMI adapter की जरूरत पड़ेगी। दोस्तों इस Projector की ब्राइटनेस, पिक्चर क्वालिटी और कलर्स काफी अच्छी है, जो इस प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे बेस्ट लगी। 100 से लेकर 120 इंच के आसपास का स्क्रीन भी आप अगर क्रिएट करते हैं तो आपको काफी अच्छा रिजल्ट और काफी अच्छी पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलेगी। इस Projector में आपको पिक्चर कस्टमाइजेशन का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप पिक्चर कस्टमाइजेशन के प्रीसेट को यूज करके अपने हिसाब का बेस्ट पिक्चर क्वालिटी पा सकते हैं, या फिर यूजर मैनुअल पे जाके ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन, कलर्स जैसे सेटिंग्स को अपने हिसाब से कंट्रोल करके अपने हिसाब का पिक्चर क्वालिटी पा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको साउंड कस्टमाइजेशन का भी ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आपको साउंड कस्टमाइजेशन के बहुत सारे प्रीसेट मिल जाएंगे, या फिर आप अपने हिसाब से बेस्ट ट्रेबल को भी कंट्रोल करके अपने हिसाब का साउंड क्वालिटी पा सकते हैं। बात करें इस Projector के इनबिल्ट स्पीकर की साउंड क्वालिटी की, तो भाई एक छोटे से कमरे के लिए इस Projector की जो साउंड आउटपुट है मुझे काफी अच्छी लगी। फिर भी आपको थिएटर वाला एक्सपीरियंस चाहिए तो आप अलग से होम थिएटर सिस्टम या फिर ब्लूटूथ स्पीकर कनेक्ट कर सकते हैं। ओवरऑल इस Projector की परफॉर्मेंस की बात करें तो जिस प्राइस रेंज में आपको मिल रहा है उस हिसाब से ये projector one of the best projector है। मैं रिकमेंड करूंगा कि इस Projector के साथ आप अमेज़न फायर टीवी स्टिक का यूज जरूर करें बेहतर रिजल्ट के लिए। इस Projector को आपको परचेस करना है तो Purchase Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप परचेस कर सकते हैं। इस Projector के रिगार्डिंग कुछ डिटेल्स अगर बोलना भूल गया हूं, आप पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये था Wzatco Yuva Plus projector का रिव्यू। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल पे नए सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज का वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।